Laxmangarh Rajasthan के सीकर ज़िले में स्थित है। यह राजस्थान के प्रसिद्ध ऐतिहासिक तथा पर्यटन स्थलों में से एक है। सीकर के राव राजा लक्ष्मण सिंह जी ने सन 1805 में लक्ष्मणगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था तथा सन अठारह में इसके चारों ओर वर्तमान लक्ष्मणगढ़ शहर की स्थापना की थी। लक्ष्मणगढ़ शहर राष्ट्रीय राजमार्ग 11 के उत्तर में सीकर से 24 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह जयपुर से 160 किलोमीटर तथा राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से 235 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह जयपुर, दिल्ली, अजमेर, कोटा और बीकानेर से सड़क मार्ग से सीधा जुड़ा हुआ है। अगर बात करें यहाँ की हवेलियों की, शेखावाटी के राजपूत किलों एवं हवेलियों में बनी सुंदर फ्रेस्को पेंटिंग्स दुनिया भर में मशहूर है। इसी के चलते शेखावाटी अंचल को राजस्थान की ओपन आर्ट गैलरी के नाम से भी जाना जाता है। सन 1830 से 1930 के दौरान यहाँ के व्यापारियों ने अपनी सफलता और समृद्धि को प्रमाणित करने के उद्देश्य से सुंदर एवं आकर्षक चित्रों से युक्त हवेलियों का निर्माण कराया था। यहाँ की कुछ प्रसिद्ध हवेलियों में चार चौक हवेली, चेतराम सांगानेरिया हवेली, राठी परिवार हवेली तथा शिवनारायण क्याल हवेली प्रसिद्ध है। यहाँ की हवेलियों के रंग शान और शौकत के प्रतीक हैं। जैसे जैसे समय बीतता गया तो ये हवेलियाँ परंपरा का हिस्सा बन गई और अब तो विरासत का रूप धारण कर चुकी है। कलाकारों की कल्पना जितना उड़ान भर सकती थी, वह इन सब हवेलियों की दीवारों पर आज भी देखने को मिल जाता है। इस कस्बे में सीकर के राजा लक्ष्मण सिंह जी द्वारा बनवाया गया भव्य किला है, जिसे लक्ष्मणगढ़ दुर्ग के नाम से जाना जाता है। लक्ष्मणगढ़ दुर्ग एक श्रेष्ठ राजसी आवास होने के साथ साथ यहाँ स्थित प्रसिद्ध घंटाघर, बहुत सी प्राचीन हवेलियों, शानदार भित्ति चित्रों और छतरियों के लिए प्रसिद्ध है। इसीलिए लक्ष्मणगढ़ दुर्ग को राजस्थान के ऐतिहासिक और महत्वपूर्ण किलों में शुमार किया जाता है। यह अद्भुत किला लक्ष्मणगढ़ शहर के पश्चिम में स्थित है। लक्ष्मणगढ़ की सघन बस्ती के पश्चिमी छोर पर मध्यम ऊंचाई की पहाड़ी पर बना लक्ष्मणगढ़ किला सारे कस्बे से नजर आता है। किले की सीधी खड़ी इमारत बहुत प्रभावशाली है। राजस्थान में ही नहीं बल्कि भारत में यह किला अपने स्थापत्य और गोलाकार चट्टानों के विशाल खंडों पर बना होने के कारण बहुत प्रसिद्ध है। वर्तमान समय में यह खूबसूरत किला सीकर के एक व्यवसायी की निजी संपत्ति है, इसलिए आम जनता के लिए इस किले को खोला नहीं जाता है।
फिर भी राजस्थान के इस दुर्ग का भ्रमण करने का रास्ता पूरी तरह बंद नहीं हुआ है। दुर्ग के मुख्य द्वार के बाहर से एक रास्ता बना हुआ है। यह रास्ता दुर्ग में बने एक मंदिर तक जाता है। यह मंदिर आम जनता तथा पर्यटकों के लिए खुला हुआ है। ऊंचाई पर बने इस मंदिर से लक्ष्मणगढ़ कस्बे का विहंगम दृश्य देखा जा सकता है। अवधि को देखते हुए यह राजस्थान के अन्य दुर्गों में से सबसे नया माना जा सकता है। इससे पहले यह क्षेत्र बेरगांव के नाम से जाना जाता था। बेरगांव लंबे समय तक मील जाट शासकों की राजधानी रहा था। कहा जाता है कि कान सिंह सालेडी ने सीकर ठिकाने को घेर लिया था। इसके अलावा भी सीकर ठिकाना आसपास के राजपूत राजाओं के निशाने पर रहता था। इसलिए सीकर को सुरक्षा प्रदान करने के लिए 19वीं सदी के मध्य में राव राजा लक्ष्मण सिंह जी ने इस दुर्ग को बनवाया और सीकर की प्रजा की सुरक्षा मजबूत की। इतिहास के खूबसूरत स्थापत्य का यह दुर्ग शानदार उदाहरण है। पर्यटन की दृष्टि से लक्ष्मणगढ़ दुर्ग विशेष महत्व रखता है। अगर यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थलों की बात करें तो यहाँ की प्रसिद्ध हवेलियों के अलावा यहाँ पर कुछ मंदिर भी बहुत प्रसिद्ध हैं, जिनमें राधिका मुरली मनोहर मंदिर, डाकनियों का मंदिर आदि प्रमुख हैं।